और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है फिनसारा ऐप में अपना personal loan apply कैसे कर पाओगे, आपको फिनसारा ऐप में यहां पर loan कैसे मिलेगा। अगर आपको पैसे की जरूरत है और आप जो है ऑनलाइन घर बैठे loan अप्लाई करना चाहते हो तो आओ यार मैं आपको लाइव जो है आज की इस वीडियो में अपना खुद का यहाँ पर loan अप्लाई करके दिखाता हूँ, जिससे कि आप जो है सीख जाओगे कि आपको ऑनलाइन घर बैठे loan कैसे अप्लाई करना है, आपको loan कैसे मिलेगा। इस ऐप में अगर आप loan अप्लाई करते हो तो अगर आपका सिबिल स्कोर यहाँ पर जीरो होगा तभी इस ऐप में आपको loan जो है दे दिया जाएगा। अगर आपका सिबिल स्कोर जीरो होगा तो आप इस ऐप में अपना loan अप्लाई करके अपना सिबिल स्कोर जो है बिल्ड कर पाओगे, आपका सिबिल स्कोर अच्छा खासा बन जाएगा। तो कैसे आपको loan अप्लाई करना होगा, ऐप में आपको कैसे loan मिलेगा, आइए मैं आपको लाइव जो है loan अप्लाई करके दिखाता हूं। लेकिन loan अप्लाई करने से पहले आप लोग यहां पर थोड़ा सा ऐप के बारे में जान लो कि ऐप आखिर में है क्या, इसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या आपके पास होना चाहिए तब आपको यहां पर ऐप में loan मिलेगा। थोड़ा सा आप यहां पर ऐप के बारे में जान लो। तो भाई लोग सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर फिनसारा ऐप के बारे में बताना चाहूंगा। इस ऐप को अभी तक यहाँ पर एक लाख से ज्यादा लोगों ने डाउनलोड कर रखा है। ऐप के यहाँ पर 4.6 की रेटिंग है और इस ऐप में आपको 100% पेपरलेस जो है loan मिलता है। ओनली पांच मिनट के अंदर loan आपका यहाँ पर मिल जाएगा आपको। आप अपने loan को यहाँ पर अपने क्यूआर कोड पे ट्रांसफर कर पाओगे, पैसा डायरेक्ट अपने बैंक पे ट्रांसफर कर पाओगे, पेट्रोल पंप पे यूज कर पाओगे, ऑनलाइन शॉपिंग कर पाओगे, जहां भी यूज करना हो आप जो है कर पाओगे। और भाई लोग सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको कोई भी यहाँ पर हिडन चार्जेस नहीं लगेंगे, कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर बात करेंगे इस ऐप के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो इसके लिए आपके पास यहाँ पर आपकी जो एज है, सबसे पहले आपकी एज यहाँ पर 20 साल से ज्यादा होनी चाहिए, कम से कम 20 साल होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पर loan अप्लाई कर पाओगे। और आपके पास आपका एक जो है पैन कार्ड होना चाहिए, आपका आधार कार्ड होना चाहिए, आपके आधार कार्ड में आपका एक जो है मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपके पास एक जो है कोई भी यूपीआई ऐप होना चाहिए, चाहे गूगल पे, चाहे फोन पे, चाहे पेटीएम, फिर आप यहां पर loan अप्लाई कर पाओगे। तो भाई लोग अगर आपके पास ये सारी चीजें हैं तो आप यहां पर बहुत ही आसानी से loan अप्लाई कर पाओगे। कैसे आपको loan अप्लाई करना होगा, आइए मैं आपको लाइव जो है loan अप्लाई करके दिखाता हूं। इसके लिए आप एक काम करना, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको फिनसारा ऐप का लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके आप ऐप को डाउनलोड करके सबसे पहले ऐप को ओपन कर लेना। ऐप को ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा जो है पेज ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना। फिर भाई लोग आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा आपकी सारी परमिशन अलाउ करने का। तो आप एक काम करना, सबसे नीचे चले आना, टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके अलाउ पे क्लिक करके आपकी सारी परमिशन पहले यहाँ पर अलाउ कर देना।
अब भाई लोग परमिशन अलाउ करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा फिनसारा ऐप पे लॉगिन करने का। तो आप एक काम करना, सबसे पहले अपना एक जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल के यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना। आपके मोबाइल नंबर पे एक जो है ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के वेरीफाई पे क्लिक करके ओटीपी जो है वेरीफाई कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना यहाँ पर डिटेल डालने का। आपको यहाँ पर अपना केवाईसी कंप्लीट करना होगा। उसके लिए सबसे पहले आप एक काम करना, अपने पैन कार्ड का पूरा नंबर यहाँ पर डाल के नीचे चले आना। मटेरियल स्टेटस में आप जो है चूज कर लेना कि आप जो है सिंगल हो, मैरिड हो, क्या हो, वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको अपना एजुकेशन के बारे में जानकारी देनी होगी। आपने कितना जो है पढ़ाई लिखाई किया है वो चीज आप यहाँ पर सेलेक्ट करके बता देना। उसके बाद और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको अपना एक जो है मेल आईडी डालना होगा, तो अपना एक जो है ईमेल आईडी यहाँ पर लगा देना। उसके बाद सारी डिटेल डालने के बाद आप एक काम करना, नीचे से प्रोसीड पे क्लिक करना। आपके सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा जहां पर आपको अपना आधार कार्ड यूज करके अपना डिजी लॉकर से केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो उसके लिए आप एक काम करना, प्रोसीड टू डिजी लॉकर पे क्लिक करना, आपका डिजी लॉकर यहां पर ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, अपना आधार कार्ड का नंबर यहां पर डाल के ये वाला same to same captcha code यहां पर डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करना। फिर आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपने डिजी लॉकर का यहाँ पर एमपिन डालने का। आपने डिजी लॉकर पे जो भी एमपिन बनाया होगा वो वाला एमपिन आप यहाँ पर डाल देना। अगर आपको याद नहीं है तो आप एक काम करना, फॉरगेट पे क्लिक करके एमपिन जो है फॉरगेट करके यहाँ पर डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करना। फिर आप यहाँ पर अलाउ कर देना, आपका केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो हमारा आधार केवाईसी यहाँ पर वेरीफाई हो रहा है। अब भाई लोग वेरीफाई होने के बाद आप लोग देख सकते हो हमारा आधार जो है वेरिफिकेशन यहाँ पर सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है। अब इसको कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा। ये लोग चेक करेंगे कि आपको इस ऐप में कितने रुपए की loan जो है दिया जाए, कितने रुपए का लिमिट जो है दिया जाए। तो यहाँ पर आप जो है थोड़ा सा वेट कर लेना। वेट करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करने का। आप क्या काम करते हो वो चीज यहाँ पर आपको बताना होगा। तो आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। अगर आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करोगे तो यहाँ पर आपको अपनी पूरी जो है डिटेल डालनी होगी। सबसे पहले आपको अपना मंथली इनकम बताना होगा, कितना पैसा महीने कमाते हो वो चीज आप यहाँ पर डाल के नीचे आओगे। प्रोफेशन में आप क्या काम करते हो वो चीज आप यहाँ पर डाल देना। फिर नीचे में आपको अपना एक जो है मोबाइल नंबर डालना होगा, जिस मोबाइल नंबर पे आपका एक जो है बैंक अकाउंट लिंक होगा, तो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल देना। तो भाई लोग सारी डिटेल आप यहाँ पर अपनी डाल के नीचे आओगे। टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके आप एक काम करना, कम से कम आपकी इनकम यहाँ पर पच्चीस हजार होनी चाहिए, तभी आपको यहाँ पर ऐप में loan मिलेगा, ठीक है।
आप एक काम करना, टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके प्रोसीड पे क्लिक करना। फिर आपके सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको यहां पर प्रोसीड पे क्लिक करके अपने बैंक अकाउंट को ऐड करना होगा, स्टेटमेंट अटैच करना होगा। तो उसके लिए आप एक काम करना, प्रोसीड पे क्लिक करना, अपना एक जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना जिसपे आपका बैंक अकाउंट होगा। यहाँ पर डाल के इस गेट ओटीपी पे क्लिक करोगे, आपके नंबर पे एक जो है ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर देना। फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, सबसे नीचे चले आना, यहाँ पर ऐड मोर अकाउंट पे क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट आप जो है सेलेक्ट करके यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके अप्रूव पे क्लिक कर देना, आपका ये वाला काम कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इस ऐप में आपको किन्हीं एक लोग को अपना रेफरेंस ऐड करना होगा, गारंटी ऐड करना होगा। तो आप एक काम करना, उसी का मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल के उसका नाम डाल देना, उसके साथ आपका रिश्ता क्या है वो चीज आप यहाँ पर रिलेशन में बता देना। उसके बाद सबमिट ओटीपी पे क्लिक कर देना, आपके नंबर पे एक जो है ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के ओके कर देना। भाई लोग जैसे ही आप जो है ओटीपी डाल के सबमिट करोगे, आपका ये वाला स्टेप यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना वीडियो वेरिफिकेशन जो है कंप्लीट करना होगा। उसके लिए आप एक काम करना, ओके पे क्लिक करना, आपका कैमरा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना जो है थर्टी सेकंड का वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड करना होगा। तो आप एक काम करना, आपका कैमरा ओपन हो जाएगा, कैमरे पे आप जो है ऐसे देखते रहना, वीडियो रिकॉर्ड होगा तीस सेकंड का। उसके बाद नीचे आपके स्क्रीन पे जो भी यहाँ पर लिख के आए वो चीज आप यहाँ पर बोलते जाना। जैसे कि लिखा रहेगा कि मेरा नाम ये है, मैं यहाँ पर loan अप्लाई कर रहा हूँ इस ऐप में, तो जो भी यहाँ पर स्क्रीन पे लिख के आए वो चीज आप जो है बोलते जाना। आपका तीस सेकंड का वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगा। उसके बाद ओके कर देना, सबमिट कर देना, आपका वीडियो यहाँ पर वेरीफाई होगा। आप यहाँ पर वेट कर लेना। अब भाई लोग वेट करने के बाद आप लोग देख सकते हो हमारा ये जो है वेरीफाई हो चुका है और हमारे सामने स्टेटमेंट ओपन हो चुका है हमारे loan का। जितना loan मिलना होगा आपके सामने आपका loan का लिमिट आ जाएगा। बस आपको क्या करना है, यहाँ से बस टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके आप यहाँ पर एक्टिवेट लिमिट पे क्लिक कर देना। इंस्टेंट एक मिनट के अंदर आपका लिमिट यहाँ पर फिनसारा ऐप में एक्टिवेट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो हमको यहाँ पर फिनसारा ऐप में पांच हजार रुपए की क्रेडिट लिमिट जो है मिल चुकी है। हम इसको यूज कर पाएंगे, पैसा अपने क्यूआर कोड पे डायरेक्ट जो है ट्रांसफर कर पाएंगे, अपने बैंक अकाउंट पे ले पाएंगे, ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे, जहां पे यूज करना होगा इस पैसे को हम जो है कर पाएंगे। भाई लोग फिनसारा ऐप में loan आपको कुछ इस टाइप से मिलता है, जैसे कि आपका क्रेडिट कार्ड होता है, आप उसमें से पैसे निकालते हो, बाद में उसका पेमेंट करते हो। सेम टू सेम आपको इस ऐप में ऐसे ही loan मिलता है। आपको यहाँ पर loan मिल जाएगा, एक लिमिट मिल जाएगी, उसमें से आप जो है पैसा निकाल पाओगे। निकालने के बाद जब उसका पेमेंट करना होगा आप यहाँ पर पे बिल पे क्लिक करके अपना बिल जो है पेमेंट कर पाओगे। तो ऐसे करके आपको बहुत ही आसानी से ऑनलाइन घर बैठे अपने फिनसारा ऐप से अपना personal loan apply करना होगा। मैंने आपको लाइव जो है अप्लाई करके यहाँ पर दिखा दिया। I hope आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो आओ यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।
अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।